रूस और मद्द एशिया देशों की यात्रा के आखरी चरण में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ताजीकिस्तान की राजधानी दुशामवे में हैं। की जाँच के लिए CVI ने 40 सदस्य टीम बनाई है। रूपय का जुर्माना भी लगाया है। पर चर्चा होगी। बैठक में लोकसभा के 18 और राजी सभा के 10 सदस से शामिल होगे। और एक आतंगवादी को मार गिराया। रक्षा विवहा के प्रवक्ता के अनुसार आज सुबह पुंच जिले के बान नुई इलाके में नियंतरन रेखा के पास आतंगवादियों का एक सभू भारती सीमा में गुसने की कोशिश कर रहा था। उन्होंने बताया कि नियंतरन रेखा पर सुरक्षा के लिए तैना सुरक्षावलों ने उन्हें चुनोती दी जिसके बाद हुई मुटभेड में एक आतंगवादी मारा गया। जम्मु शीर नगर रास्टी राजमार्ग पर बनाया जा रहा देश का सबसे लंबा सुरंग मार्ग अगले वर्ष जुलाई में आम लोगों के लिए खोल दिया जाएगा और इसमें दोनों शेहरों के बीच दूरी 30 किलोमीटर तक कम हो जाएगी। जम्मु कश्मीर में जेलम नदी के जलिस्तर में बढ़ोत्री को देखते हुए बाल की शुरुआती जेताबनी जारी की गई है। देश में अत्यदिक सक्री रहा। पंजाब, हरियाना, चंडीगाल और दिल्ली में भी ये सक्री रहा। मौसम विभाग का नुमान है कि तटिक करनाटक में कुछ इस्तानों पर भारी से बहुत भारी वर्षा हो सकती है। भारत के पास विशाल युवा आबादी है जो जन सांखे की लाब देने की असीम शमता रखती है। उन्होंने कहा कि ये मेला भारत से निर्यात किये जाने वाले पर इधनों के लिए एक बड़ा मौका सावित होगा। भारती किर्केट कंट्रोल बोर्ड यानी बी-सी-सी-ाई ने आज मुंबई के ररजी किर्केटर हिकेन शाह को आई-पेल के दौरान एक साथी किलाली के साथ ब्रस्ट आचलन के आरूप में आज निलम्बित कर दिया। पि-सी-सी-ाई ने मामला अपनी अनुशाशन समित को सौप दिया है जो इस पर आगे कारवाई करेगी। यूरोपीय संग के अद्यक्ष डोनाल्ड टस्क ने आज कहा कि 17 घंटे चली बादचीत के बाद यूरोशित्र के नेताओं के बीश यूनान को तीसरा राहत पैकेज देने और इसे यूरोशित्र में बर्गरार रखने पर आमसहमती बन गई है। टस्क ने यूरोपीय संग के राहत कोश का हवाला देते हुए कहा कि यूरोशिकर बैठक में सर्वसमत बन गई है। सभी यूनान के लिए गंभीर सुधार और वित्तिय साहिता वाले यूरोपीय स्थिरता प्रणाली इसम कारक्रम के लिए तयार है। बश्च 2010 के बाद ये यूनान को तीसरा राहत पैकेज होगा। विश्च शक्तियों और इरान के बीच एतिहासिक परमाण समझोते को लेकर बाचीत फ्रांस के अनुसार अंतिम चरण में पहुँच गई है। लेकिन अमेरिका ने आगा किया है कि परमुक मुद्नों का हल किया जाना अभी भी बाकी है। समझोते के लिए सुमवार की नवीनतम समय सीमा से पहले राजनाई के गद्विधियां तेज होने के बाद किसी सफलता के करीब होने की उम्मीद बढ़ गई है। अफगानिस्तान के पूर्वी प्रांत खोस्त में एक आत्मगाती कारवम हमले में करीब 18 लोगों की मौत हो गई है जबकि 6 अनलोग खायल हो गई है। अभी तक किसी भी संगठन ने इस हमले की जिम्मेदारी नहीं ली है।